तो इस समय पूरे भारत में मानसून काल चल रहा है और मानसून काल और मानसून काल से पहले इस समय आप देखेंगे पूरे उत्तर भारत में, खासकर उत्तर भारत में भारी वर्षा हो रही है, अतिवृष्टि हो रही है और लगातार भारी वर्षा और अतिवृष्टि के कारण से स्थिति इतनी गंभीर हो चुकी है। ये आप एक तस्वीर देख रहे हैं हमारे जस्ट पीछे, आप शायद अंदाजा न लगा पाएं कि ये तस्वीर कहाँ की है। ये तस्वीर हमारे देश की राजधानी की है, नई दिल्ली या दिल्ली का क्षेत्र जो यमुना से जुड़ा हुआ क्षेत्र है, यमुना नदी होकर के जाती है, इस समय बाढ़ प्रभावित क्षेत्र में घोषित हो चुका है और बड़े बड़े स्तर पे जान माल की हानि हुई है यहाँ पे। तो दिल्ली इस समय संकट पे है, लगातार यमुना का जल स्तर बढ़ रहा है और गंभीर जल जमाव हो चुका है और इस समय जल स्तर लगभग बढ़कर के दो सौ आठ दशमलव एक तीन मीटर हो चुका है। पैंतालीस वर्ष के बाद, उन्नीस सौ तिरसठ के बाद ये सबसे बड़ा संकट है दिल्ली में। तो दिल्ली इस समय आपदा में है और दिल्ली की आपदा जो है इस समय पूरे देश की आपदा के तौर पे देखा जाए इसको, क्योंकि देखिए हमारे देश, पूरे भारत की बात करें तो दिल्ली हमारे देश का केंद्र है, राजधानी है और राजधानी के साथ साथ एक मेट्रोपॉलिटन शहर है। यदि ये स्थिति दिल्ली की है तो जहां से अन्य जो शहर हैं उनकी हालत क्या होगी, आप सोच सकते हैं इस बात को कि ड्रेनेज सिस्टम को लेकर हमने क्या स्थिति लाके खड़ा कर दिया है। अभी मैं आपको बहुत सारे जो है इमेजेस दिखाऊंगा, आप देखिए जल जमाव हो चुका है, लोगों की हालत बहुत ज़्यादा ख़राब है, बद से बदतर है। आप ये देखिए, ये ओवरब्रिज आप देख रहे हैं, एक तरफ विकास और दूसरी तरफ प्रकृति, प्राकृतिक कहर, एक प्राकृतिक आपदा। वैसे तो प्रतिवर्ष ही बाढ़ आपदा आती है, कहीं ना कहीं सुनाई देता है, लेकिन आप देखिए बिहार की हालत क्या होती है। बिहार में हर साल कोसी नदी, गंडक नदी, जो नदी से किनारे के क्षेत्र हैं, सब में बहुत बड़े स्तर पे बाढ़ आती है। और मैं एक चीज़ बताऊं, बाढ़ आपदा का एहसास उसी को होता है जो इस आपदा से ग्रसित होता है, जो इस आपदा से ग्रसित होता है। आप मतलब इसको महसूस नहीं कर सकते कि रातों रात लोगों का घर द्वार सब कुछ छिन जाता है। ठीक है, तो आज के सेशन में हम समझने का प्रयास करेंगे कि आखिरकार दिल्ली जलमल कै जलमय कैसे हो गई, कब तक दिल्ली का ये संकट उभरेगा, बाढ़ आपदा कैसे समाप्त होगी और किस तरीके से क्या क्या कारण रहे, रीजन क्या रहे इसके पीछे, ठीक है, और क्या आने वाले समय में प्रयास करना चाहिए कि इस समस्या से निजात पाया जा सके और दिल्ली को जो है आज के लिए नहीं, आने वाले समय के लिए तैयार किया जा सके। और सिर्फ दिल्ली की बात नहीं, मुंबई की भी यही हालत होती है। भारी वर्षा हो गई और कोई भी कारण हो गया तो वहां पे खूब जल जमा हो जाता है। अभी आप देख रहे हैं इस समय खूब वर्षा हो रही है और उस कारण से लगातार बाढ़ की खबरें आ रही हैं। उनमें से ये खबर बहुत महत्वपूर्ण इसलिए है क्योंकि देश की राजधानी की यह दुर्दशा इस समय बहुत ज़्यादा है। तो यमुना में बाढ़ आई है, तो सबसे पहले यमुना में बाढ़ के पीछे का कारण क्या है, क्या कारण है कि यमुना में बाढ़ आई इतनी ज्यादा? इसके पीछे का कारण है कि अभी जब मानसून का आगमन हुआ तो हिमाचल प्रदेश, उत्तराखंड, हरियाणा, पंजाब <coughs> जो दिल्ली से ऊपर के बसे हुए राज्य हैं, उत्तर भारत के राज्य जो आपके हैं, यहाँ पर भारी बारिश हुई। मैं हम इस समय दिल्ली एन सी आर में मैं खुद रह रहा हूँ, तो लगातार मतलब इस बार जितना रिकॉर्ड बारिश हुई है अप्रैल के महीने में, मार्च मतलब मार्च से ही बारिश उसी गति से चल रही है। तो पहले तो ये था कि पश्चिमी विक्षोभ है, वेस्टर्न डिस्टर्बेंस है। यदि आप मानसून की क्लास मेरी किए हुए हैं तो आपको पश्चिमी विक्षोभ पता होगा या ऑलरेडी आप जानते होंगे, ठीक है। तो वेस्टर्न डिस्टर्बेंस पहले हम समझते रहे कि चलो फरवरी बीत रहा है, मार्च बीत रहा है, अप्रैल बीत रहा है, लेकिन जिस तरीके से अब गर्मी भी इस बार उतना ज़्यादा नहीं रही जितना गर्मी आमतौर पे हर वर्ष होती है, थोड़ा बहुत जो है उत्तर भारत गर्म रहा, लेकिन अभी जो हालत है खूब बारिश हो रही है, लगातार रेगुलर बारिश हो रही है। और ऐसा नहीं कि पूरे भारतवर्ष में हर जगह बारिश हो रही है, उत्तर भारत में ज़्यादातर बारिश हो रही है। तो हिमाचल प्रदेश, उत्तराखंड, हरियाणा और पंजाब, इस क्षेत्र में भारी वर्षा हुई। अब भारी वर्षा होने के कारण से यमुना नदी के स्तर में वृद्धि हो गई। यमुना नदी आपको पता है कि ये गंगा की प्रमुख सहायक नदी है और ये जो है हिमालय पर्वत श्रेणी में बंदरपुच्छ शिखर से निकलती है और वहां से जो है यमुनोत्री ग्लेशियर पड़ता है। लगभग छह हज़ार तीन सौ सत्तासी मीटर की हाइट है, वहां से आपका यमुनोत्री ग्लेशियर से यमुना निकलती है। मैं अभी आपको मैप में भी इसको दिखा दूंगा, ठीक है। तो इसके परिणाम स्वरूप आप देखिए दिल्ली के लोगों का आनंद, ये आपका जो है शांति वन है, है ना, शांति वन है। तो कहने का मतलब राजघाट, शांति वन है, जितना भी एरिया है सब में लोग जो है बाढ़ से लोग आनंद, यहाँ समंदर का मजा ले रहे हैं, ठीक है। लेकिन ये मजा नहीं है, ये सजा है अपने आप में। तो जब खूब वर्षा हुई ऊपरी राज्यों में तो उसके परिणाम स्वरूप यमुना का जलस्तर बढ़ गया। अब यमुना के जल को दिल्ली में प्रवेश करने से पहले, यमुना दिल्ली से तो हरियाणा में एक बैराज बनाया गया जिसका नाम है हथनी कुंड बैराज। मैं आपको हथनी कुंड बैराज भी बताऊंगा। हथनी कुंड बैराज का क्या हुआ, उसका जल स्तर वहां पे बहुत ज्यादा बढ़ गया, ठीक है। ये आप देखिए, ये यमुना है, आप देखिए ये पूरा का पूरा यमुना नदी है और जो फ्लड है, ये जो रेड एरिया आप देख रहे हैं ना, जितने एरिया में ये यमुना का पाथ है ब्लू कलर से जो है, और रेड एरिया जितना भी है ये पूरा बाढ़ प्रभावित क्षेत्र है। ये दिल्ली का मैप है और दिल्ली से यमुना होकर के जो जा रही है, तो ये लाल एरिया जितना भी है पूरा का पूरा, और इसके आसपास बसावट बहुत ज्यादा है। जो रेड फोर्ट है ना आपका लाल किला, वो यमुना नदी के किनारे है पूरा, वो भी चांदनी चौक, लाल किला, ये पूरा एरिया बाढ़ से भर चुका है। ये जो राजघाट का एरिया है, यहाँ पे पूरा का पूरा जितना भी एरिया है, मजनू का टीला, ये पूरा जितना क्षेत्र है, ये सब बाढ़ प्रभावित क्षेत्र में आता है, ठीक है। तो बाढ़ प्रभावित हो चुका है। तो ये हथनी कुंड बैराज आपका बनाया गया है। मैं एक बार हथनी कुंड बैराज आपको दिखा देता हूं, फिर इसके बाद बाकी के मैप आपको मैं <coughs> दिखाऊंगा।
हाँ, ये आप देख सकते हैं एक बैराज बनाया गया है, हरियाणा में ये बैराज बना हुआ है। ये तो हमारी राजधानी है दिल्ली, ये आप देखिए यहाँ पे है राजधानी दिल्ली, ये देख रहे हैं दिल्ली राजधानी है। इससे जस्ट ऊपर हरियाणा में यहाँ पे एक बैराज बनाया गया, हथनी कुंड बैराज। तो हथनी कुंड बैराज में क्या है, ये मतलब दिल्ली के प्रवाह को नियंत्रित करता है कि कितना पानी छोड़ना है। यहाँ पे जो है जल स्तर की वृद्धि हुई और आपको पता है कि जब कोई बैराज में जल स्तर की वृद्धि होगी तो निश्चित तौर पे उसका पानी समय के साथ जो है छोड़ना जरूरी है, नहीं तो यदि वो उसमें किसी तरीके की समस्या आई, क्योंकि एक हर चीज़ का लेवल है, सुरक्षा का लेवल है, तो यदि वो लेवल क्रॉस हुआ तो निश्चित तौर पे हमें फिर और दूसरे खतरों के लिए भी जिम्मेदार होना पड़ेगा। तो इसको बैराज को खोल दिया गया, हथनी कुंड बैराज को खोल दिया गया, इससे पानी छोड़ दिया गया, जिस कारण से यमुना में जलस्तर में वृद्धि हो गई और दिल्ली के जितने निचले क्षेत्र हैं, निचले क्षेत्र मतलब बाढ़ प्रभावित क्षेत्र, जो यमुना का जो है पूरा का पूरा फ्लड जोन है, उसमें बड़ी संख्या में बाढ़ आ गई और बड़ी संख्या में लोग प्रभावित हो गए। अब देखिए दिल्ली में इतनी ज़्यादा जनघनत्व है, बहुत बड़ी संख्या में लोग यहाँ पे रहते हैं दिल्ली में, माइग्रेशन इतना ज़्यादा है, लोग झुग्गी बना के रह रहे हैं, लोग जो है यहाँ पे अपना एक जो है बाहर से आकर रोजगार यहाँ के लिए जुड़ रहे हैं। तो ऐसी कंडीशन में ये एक बहुत बड़े स्तर की जान माल की हानि हुई है लोगों की, ठीक है, बड़ी संख्या में लोग इसमें प्रभावित हुए हैं। इस समय दिल्ली की हालत यह है कि बड़े लंबे लंबे जो है जाम लगे हुए हैं, परिवहन और जल आपूर्ति पूरी तरीके से बाधित हो चुकी है यहाँ पे, ठीक है। और इसके बाद जो है जो वाटर ट्रीटमेंट प्लांट बहुत सारे थे, यमुना का जलस्तर जैसे जैसे बढ़ रहा है उस कारण से कई सारे वाटर ट्रीटमेंट प्लांट बंद कर दिए गए हैं। इसके कारण से पेयजल संकट आ चुका है दिल्ली के ऊपर, पच्चीस परसेंट जल की कटौती हो चुकी है दिल्ली में। तो दिल्ली इस समय संकट में है, देश की राजधानी है, दो हज़ार तेईस में है, हम आज़ादी का अमृत महोत्सव मना रहे हैं और हमारी राजधानी की हालत बहुत ज़्यादा बुरी है, ठीक है। ये शायद तस्वीर आज़ादी के अमृत महोत्सव की तो नहीं लगती है कि पचहत्तर साल में भी हम वहीं के वहीं खड़े रहेंगे, ठीक है। ये हालत बहुत बुरी है, ड्रेनेज की हालत इतनी ज़्यादा बुरी है, ऐसा जो है आपका पूरा का पूरा हालात बने हैं, तो इस कारण से ये पूरी की पूरी स्थिति आप देख सकते हैं जल भराव की। बसें लगभग डूब चुकी हैं, साधन जितने भी हैं सब परिवहन बंद हो चुका है, लोगों का आम जनजीवन पूरी तरीके से ध्वस्त हो गया है, ठीक है। अब यहाँ पे एक चीज समझिए, रीजन इसके पीछे क्या क्या हो सकते हैं। इससे पहले एक बात समझते हैं कि जब कभी ये स्थिति होती है तो किस स्तर पे नुकसान होता है, ठीक है। भारी वर्षा यदि होती है तो बाढ़ कहीं पर भी आएगी तो क्या क्या नुकसान हो सकते हैं बाढ़ से, बाढ़ के नुकसान के क्या क्या जो है प्रभाव हो सकते हैं और क्या रीजन रहा इस बार इतनी ज्यादा वर्षा होने का, ये आप देख सकते हैं। ये आपको मैं पहले यमुना नदी का दिखा रहा हूँ, ये जल स्तर का आपका लेवल है, वार्निंग लेवल जिसे हम कहते हैं। तो आप देखिए ये आपका दो सौ आठ मीटर से भी ऊपर पहुंच चुका है, ठीक है। और ये आप देख सकते हैं ये है यमुना, हाँ ये हथनी कुंड बैराज है आपका, ये हथनी कुंड बैराज आप देख रहे हैं, यहाँ पे पीछे पानी का यहाँ पे जमाव है, यहाँ पे रेगुलेट किया जाता है पानी को यमुना में छोड़ने के लिए, ठीक है। लेकिन इस समय यमुना की हालत खराब हो चुकी है। ये आप देख सकते हैं चेतावनी के स्तर होते हैं आपके, तो चेतावनी के स्तर में दो दो सौ आठ दशमलव छह मीटर ये आपका पानी का स्तर है, जल <coughs> जल स्तर बढ़ गया है। यहाँ पे आप देखिए ये चेतावनी खतरे का आपका दो सौ पाँच था, खतरे से तीन मीटर ऊपर जा चुका है पानी। अभी धीरे धीरे कम भी हो रहा है, लेकिन फिर भी अभी हालत खराब है और अभी इसमें समय लगेगा, ठीक है। आम जनजीवन व्यस्त है यहाँ पे। तो यमुना रिवर में वाटर लेवल जो है आपका बुरा हाल है उसका, ये आप देखिए डेंजर लाइन से तीन मीटर हाइट पे है। अब जब कभी भी ये कंडीशन बनती है, इतने बड़े स्तर का जल भराव होता है, तो सबसे पहले प्रभावित होती है एग्रीकल्चर, कृषि। बाढ़ जहां भी आएगी, कहीं भी बाढ़ आएगी तो फसल की हालत खराब हो जाएगी। कुछ इस तरीके से आप देख सकते हैं बाढ़ की हालत क्या होती है। पानी भर जाएगा खेतों में भी, अब पानी भर जाएगा तो क्या होगा, फसल खराब, मृदा की उर्वरता खराब, क्योंकि पानी के साथ धीरे धीरे मिट्टी के भी जो पोषक तत्व होते हैं घुल के नीचे भी चले जाते हैं। सिंचाई और संरचना खराब, पशुधन का नुकसान, जो पशु होंगे उनका भी नुकसान होता है यहाँ पे, ठीक है। फसल की बुआई, कटाई, भंडारण, वितरण सब कुछ प्रभावित होता है। खाद, अब इससे जब कभी फसल एग्रीकल्चर चक्र आपका खराब होगा तो फिर क्या होगा, खाद्य सुरक्षा हो जाएगी, कुपोषण हो जाएगा, निर्धनता हो जाएगी, किसानों को संकट रूप से पलायन करना पड़ जाएगा, पलायन की स्थिति बन जाएगी। तो एग्रीकल्चर सबसे ज्यादा प्रभावित होता है। दिल्ली की बात ही नहीं कर रहा हूं मैं, हर जगह की बात कर रहा हूं। तो दिल्ली में तो वैसे ज्यादातर ट्रांसपोर्टेशन, वहां पे ज्यादातर बड़ी बड़ी भारत सरकार की संस्थाएं हैं, है ना, राष्ट्रपति भवन है हमारा, संसद भवन है, ठीक है। अभी ये एरिया सुरक्षित है, ये थोड़ा हाइट में है, जो आपका पूरा अरावली वाला क्षेत्र है उसके आसपास वाले क्षेत्र में स्थित है और ये पूरी तरीके से वेल मेंटेन्ड है। पर फिर भी दिल्ली की हालत बहुत खराब होती है जब कभी भी यहाँ पे वर्षा हुई, ज़्यादा भारी हुई, जल जमाव की स्थिति बहुत खराब है, ठीक है। तो दिल्ली में एग्रीकल्चर, चूंकि दिल्ली में इतना ज़्यादा एग्रीकल्चर लैंड नहीं, लेकिन फिर भी इसके बावजूद भी कृषि को नुकसान होता है, ठीक है, कहीं पर भी होगी। इस समय देखिए इन्फ्लेशन कितने बड़े स्तर का चल रहा है। आप सब्जियों में देख लीजिए कितनी सब्जियां महंगी हैं, कितनी चीजें महंगी है। रीजन यही है क्योंकि इस बार वर्षा इतनी ज्यादा है, तो लोगों के हालात, लोगों के घरों में पानी भर जाता है। और सबसे बड़ी चीज है जल संसाधन। सबसे बड़ी चीज क्या है आपका, यह है आपका सबसे ज्यादा दिक्कत होती है जल संसाधन को दिक्कत होती है। जल संसाधन में क्या होता है, जो भूजल होता है आपका, ग्राउंड वाटर होता है, ठीक है, ग्राउंड वाटर पूरी तरीके से आपका डिस्टर्ब हो जाता है, ठीक है। एक मिनट, हाँ, आप देखिए वाटर साइकिल पूरी तरीके, जब कभी भी बाढ़ आएगी ना तो वाटर साइकिल डिस्टर्ब होगा। ये बात तो तय है कि जब ज्यादा वर्षा होगी तो भूजल में वाटर रिचार्ज तो होगा, लेकिन इसके साथ ही आप सोचिए जल भराव से कटाव होता है, मिट्टी का कटाव होता है, अवसादन होता है, लैंड स्लाइडिंग होती है, भूस्खलन भी होता है, बांध टूटते हैं, जल स्रोत दूषित हो जाते हैं, मतलब जो स्वच्छ पानी पेयजल योग्य पानी होता है वो भी दूषित हो जाता है। तो जल के लिए संघर्ष चालू हो जाता है, जल जनित बीमारियां बहुत सारी चालू हो जाती हैं। जहां पर भी पानी जमेगा फिर कुछ समय बाद वहां पे तो वो जल जमित जनित बहुत सारी बीमारियां हैं, लोगों का विस्थापन की स्थिति आ जाती है। लेकिन इससे जो है <clears throat> तो एक तो वाटर साइकिल प्रभावित होगा, पेयजल की हालत खराब हो जाएगी, ठीक है, स्वच्छ पेयजल की आपूर्ति श्रृंखला बाधित हो जाएगी। तो एक समस्या ये देखने को मिलती है। और क्या क्या समस्या हो सकती है आपकी, और समस्याएं जो होती हैं आपकी, मैं एक करके एक एक करके आपको जो है प्रॉब्लम्स बता रहा हूं। ये आप देखिए जो सबसे बड़ी समस्या है, एक तो आपको मैंने बताया कि एग्रीकल्चर की प्रॉब्लम है, दूसरा मैंने आपको बताया कि वाटर साइकिल डिस्टर्ब हो जाता है जब कभी भी बाढ़ आती है कहीं पर भी, और वो बहुत बड़ा संकट देता है। ऊर्जा का संकट भी हो जाता है, ऊर्जा संकट। ऊर्जा संकट कैसे हो जाता है? ऊर्जा संकट होगा, बिजली संयंत्र खराब हो जाएंगे, ट्रांसमिशन लाइनें खराब हो जाएंगी, सब स्टेशंस खराब हो जाएंगे, इन सबको नुकसान पहुंचता है बड़े स्तर पे, ठीक है। तो पावर पावर जो है कई बार ब्लैकआउट करना पड़ता है, पूरे एरिया में पानी नहीं होता है, करंट की स्थिति भी होती है, इतना पानी मतलब पूरे एरिया में बिजली ही नहीं होती है, पानी तो पानी, पानी तो भरा ही पानी, पानी के कारण ही बिजली तक गायब हो जाती है, दुर्घटनाओं की स्थिति बन जाती है, ठीक है। लेकिन हाँ, एक बात तो है, यदि जल स्तर बढ़ेगा तो जो आपके बड़े बड़े बांध बनाए गए हैं जहां पे विद्युत उत्पादन होता है, वहां पे क्या है, चूंकि जल स्तर बढ़ता है तो जल विद्युत उत्पादन क्षमता में तो वृद्धि होती है, ठीक है, लेकिन ओवरऑल नुकसान ज़्यादा बड़ा है। अनियंत्रित जल फिर कभी भी किसी को भी नुकसान कर सकता है। एक चीज़ जो सबसे ज़्यादा प्रभावित होती है वो है यातायात, ट्रांसपोर्टेशन। जब कभी भी जल जब कभी भी वर्षा होगी तो ट्रांसपोर्टेशन सबसे ज़्यादा प्रभावित, और दिल्ली जैसे शहर में जहाँ पे रात दिन जाम ही लगते हैं, सामान्य टाइम पीरियड पे इतने जाम लगते हैं, तो जब बारिश बहुत ज़्यादा होगी तो ट्रांसपोर्टेशन को सबसे ज़्यादा दिक्कत होती है। बाढ़ में ट्रैफिक जाम, देरी, सुविधाओं का रद्दीकरण, इतनी सारी सुविधाएं होंगी, दुर्घटनाओं के कारण से मौतें होती हैं, है ना, सड़क, रेल, वायुयान, जल परिवहन सब बाधित हो जाते हैं। अभी इस समय दिल्ली में जब से ये स्थिति बनी है तो काफ़ी सारी चीज़ें बाधित यहाँ पे चल रही हैं। कई सारे रेलवे स्टेशन है जहाँ पे जल भराव हो चुका है, तो इस समय ट्रैफिक जाम की स्थिति सबसे बड़ी होती है और ऐसे में लोग जो है पूरी तरीके से उनका आम जनजीवन क्या हो जाता है, खराब हो जाता है। और स्वास्थ्य तो खराब ही होगा, आपको पता है कि स्वास्थ्य बढ़ाता है, बहुत सारी बीमारियों का जन्म होता है, ठीक है। वायु प्रदूषण कम हो जाता है। जब भारी वर्षा होगी, बाढ़ होगी, तो धूल कण और जो एरोसॉल हैं जो वायुमंडल में वो नीचे बैठ जाते हैं, लेकिन फिर भी समस्याएं तो हैं बहुत सारी। अच्छा, इस बार क्या कारण रहा कि इतनी ज़्यादा, अब ये ये प्रॉब्लम्स मैंने आपको बताई कि भाई एग्रीकल्चर डिस्टर्ब हो जाएगा, हेल्थ डिस्टर्ब हो जाएगा, वाटर साइकिल डिस्टर्ब हो जाएगा, आपका एनर्जी सेक्टर जो है ये भी डिस्टर्ब हो जाएगा, स्वास्थ्य डिस्टर्ब हो जाएगा। ये सारे कारण आप मान सकते हैं कि ये सब बाढ़ जनित आपदा से समस्याएं हो सकती हैं। अब यहाँ पे हम बात कर रहे हैं कि क्या रीजन रहा, क्या कारण रहा कि इस बार इतनी वर्षा हो गई। इतनी वर्षा के पीछे का कारण एक तो ये आपका पश्चिमी विक्षोभ। आप सभी लोग यदि क्लास में रहे हैं तो वेस्टर्न डिस्टर्बेंस के बाद आप सभी जानते हैं कि भूमध्य सागर वाला जो क्षेत्र है ना आपका, ये वाला क्षेत्र <coughs> ये भूमध्य सागर का जो रीजन है, यहाँ पे जो है आपका निम्न दाब क्षेत्र बनता है और इसके ऊपर जो पछुआ जेट पवनें होती हैं वो भारत के ऊपर आकर के अवस्थित हो जाती हैं। इस कारण से यहाँ पे जो चक्रवात होते हैं उन चक्रवातों के माध्यम से, ये पछुआ जेट पवनों के माध्यम से भारत में वर्षा होती है। इन्हीं को हम पश्चिमी विक्षोभ कहते हैं, ठीक है। तो हिमालयी क्षेत्र में बर्फबारी होती है और यहाँ तो इस बार बहुत दिसंबर, जनवरी, फरवरी, मार्च खूब बारिश हुई। तो एक तो पश्चिमी विक्षोभ आपका बहुत बड़ा कारण है। दूसरा, इस समय मानसून का टाइम चल रहा है तो मानसून के टाइम में झमाझम बारिश चल रही है, है ना। बंगाल की खाड़ी की शाखा, अरब सागर की शाखा और मानसून ने जो है इस बार बड़े स्तर पे अंतःक्रिया किया है, है ना। आर्द्र जलवायु है, मूसलाधार वर्षा का कारण जलवायु। जून से सितंबर तक बारिश होती है भारत में, तो इस बार वर्षा खूब अच्छे से हो रही है। तो उत्तर भारत में एक तो आपका मानसून का आगमन है, हर बार मानसून का जब भी आगमन होता है बाढ़ सुनाई देनी चालू हो जाती है, ठीक है। पश्चिमी विक्षोभ एक कारण ये है आपका, ठीक है। दो कारण ये आपको ध्यान में रखने कम से कम। ग्लोबल वार्मिंग का एक बहुत बड़ा इंपैक्ट है, ग्लोबल वार्मिंग का बहुत बड़ा इंपैक्ट है। एक आपका ये है एल नीनो फिनोमिना, इसको हम एंसो प्रभाव कहते हैं। एल नीनो, लालीना, जब कभी लालीना की स्थिति होती है तो भारत में बहुत ज़्यादा वर्षा होती है, एल नीनो की स्थिति होती है तो वर्षा कम हो जाती है। तो इस समय वर्षा पर्याप्त है बहुत ज़्यादा और एल नीनो की दशाएं नहीं है, लालीना की दशाएं हैं, जिस कारण से भी वर्षा इतनी ज़्यादा हो रही है। अब एल नीनो क्या है, लालीना क्या है, सारी चीज़ें मैंने सेशन में पढ़ाया है। ये कैसे जो है यहाँ पे पेरुवियन धारा जो है आपकी इम्पैक्ट करती है और लालीना और एल नीनो की दिशा जो है भारतीय मानसून में प्रभाव करती है, ठीक है। तो ये भी एक बड़ा रीजन आपका रहता है। एक रीजन आपका इंडियन ओशन में होता है जिसको हम आई ओ डी बोलते हैं, ठीक है। ये भी मैंने क्लास के अंदर पढ़ाया आपको। आई ओ डी, इसका प्रभाव भी बहुत बड़ा स्तर पड़ता है और इससे भी जो है आपका जो ये ये वाला क्षेत्र है, यहाँ पे वार्म वाटर इंक्रीज हो जाता है और मानसून को जो है एक तरीके से ये प्रभावित करता है। तो हिंद महासागर और जो मतलब ये बंगाल की खाड़ी वाला क्षेत्र है, हिंद महासागर अरब सागर वाला क्षेत्र है, यहाँ पे जो है आई ओ डी प्रभाव होता है, ठीक है। तो ये सारे प्रभाव जो है मिल करके वर्षा को बढ़ा देते हैं, ठीक है। और इस कारण से जो है इसी को आई ओ डी को ही हम हिंद महासागर द्विध्रुवीय कहते हैं, है ना। मतलब कि यहाँ पे देखिए लिखा हुआ है कि हिंद महासागर को प्रभावित करने वाला जलवायु पैटर्न है ये, जिसके दौरान ये अब बाकी चीजें मैंने क्लास में पढ़ाई क्योंकि ऐसे में बहुत टाइम लग जाएगा। विंड सिस्टम और मानसून के साथ ये टॉपिक पूरा पढ़ाया है। इसके बाद जलवायु परिवर्तन, एक बड़ा कारण आपका ये जलवायु परिवर्तन है। आपको पता है कि जलवायु परिवर्तन में तापमान, आर्द्रता, वायुदाब, पवन, बादल पैटर्न, ये सब कुछ प्रभावित हो रहे हैं लगातार। और इस कारण से कि भाई जैसे ही ग्लोबल वार्मिंग होगी, टेम्परेचर बढ़ेगा, तो निश्चित तौर पे इसका प्रभाव होगा, ठीक है। तो मानसून का जब भी आपका जो है जब कभी भी मानसून का उभार हो रहा है, उसके पीछे एक कारण आपका जलवायु परिवर्तन। असमय कभी गर्मी के टाइम पे गर्मी नहीं पड़ रही है, बरसात ज़्यादा हो रही है, ठंड के टाइम पे ठंड नहीं पड़ रही है, तो ग्लोबल वार्मिंग का इसमें बहुत ज़्यादा इम्पैक्ट आप देख सकते हैं, ठीक है। तो ये कुछ प्रमुख कारण है। मानसून का आगमन हो चुका है। एक आप देख पा रहे हैं चक्रवात बहुत सारे हैं, जैसे बिपरजॉय आया आपका, ठीक है। चक्रवात टाइम टू टाइम पे अरब सागर में आते रहते हैं, बंगाल की खाड़ी में आते रहते हैं। इनका भी चक्रवाती वर्षा का भी प्रभाव पड़ता है उत्तर भारत में बड़े स्तर पे, है ना। तो चक्रवातों का आना, आगमन, इनका भी होना, ये भी एक बड़ा कारण है आपका, ठीक है। ग्लेशियर्स पिघलने लगते हैं। कई बार आप देखेंगे जैसे जैसे गर्मी बढ़ेगी तो ग्लेशियर्स पिघलते हैं। ग्लेशियर पिघलने से भी नदी के स्तर में वृद्धि हो जाती है और उसके कारण भी बैराज और बांध छोड़े जाते हैं और हालत खराब हो जाती है। तो ये इम्पैक्ट है, ये रीजन है आपके। अब देखिए भारत सरकार के द्वारा इसको लेकर के कई सारे काम किए गए हैं, कई सारे प्लान बनाए गए हैं, कई सारी संस्थाएं आपकी बनाई गई हैं। इस समय दिल्ली में सेना को तैनात कर दिया गया, एन डी आर एफ की बहुत सारी फोर्सेस लगी हुई हैं, ठीक है। तो सारे लोग लगे हुए, पुलिस <coughs> दिल्ली पुलिस तो है ही है, ठीक है। तो इसके लिए देखिए कई सारी योजनाएं आ चुकी हैं, कई सारे प्लान सरकार के द्वारा जो है लाए जा चुके हैं ताकि इस समस्या का समाधान किया जा सके। तो एक तो आपका ये प्लान है जो है राष्ट्रीय बाढ़ जोखिम शमन परियोजना जो आपकी है, ठीक है। ये आपका पूरा का पूरा एक राष्ट्रीय बाढ़ जोखिम शमन परियोजना, नेशनल फ्लड रिस्क जो आ, जो आपका मिटिगेशन प्रोजेक्ट है, इस प्रोजेक्ट के माध्यम से मतलब जो बहुत सारे कमजोर समुदाय हैं उनमें बाढ़ को लेकर जागरूकता पैदा करना, आपदाओं से राहत के लिए, पुनर्वास के लिए, पुनर्निर्माण के लिए, पुनर्प्राप्ति के लिए, संसाधन के लिए, इन सब के लिए काम करने की बात की गई है। दूसरा एक प्लान है आपका नेशनल डिजास्टर मैनेजमेंट प्लान।
ठीक है, ये प्लान भी है। इसका भी काम है कि यदि कभी आपदा आ जाती है तो कैसे हमें आपदा का रोकथाम करना है, कैसे उसको समन करना है, कैसी तैयारी करनी है, कैसे हमें प्रतिक्रिया करनी है, कैसे पुनर्प्राप्ति करनी है। क्योंकि देखिए जब कभी आपदा आती है पहला प्रयास ये होता है कि आपदा के पहले ही चीजों का बचाव किया जाए तो ज्यादा अच्छा है। दिल्ली जैसी जगह में जहां पे इतना ट्रैफिक है, इतनी ज्यादा लोग रहते हैं, इतनी ज्यादा डेंसिटी है, भारत में सबसे ज्यादा डेंसिटी वाला जो है शहर आपका दिल्ली है, जहां पे ग्यारह हजार से ज्यादा लोग एक किलोमीटर के दायरे में रहते हैं। तो ऐसी स्थिति में जो है आपदा पूर्व प्रबंधन कर पाना अपने आप में कठिन है। लेकिन अब चाहिए कि जो बाढ़ प्रभावित क्षेत्र है ना, यहाँ पे जो माइग्रेशन हो चुका है, लोग यहाँ पहुंच चुके हैं, बाढ़ एरिया में लोगों ने जमीन जायदाद घर द्वार सब बना रखे हैं, इन सभी क्षेत्रों को जो है हमें सुरक्षित करना चाहिए, तटबंध बनाने चाहिए, उन सभी हम पे हम बात आएंगे। तो एक तो आपका सरकार का देखिए नेशनल डिजास्टर मैनेजमेंट प्लान है आपका। इसके अलावा आपका आप एन डी आर एफ के बारे में सभी जानते हैं, नेशनल डिजास्टर मैनेजमेंट अथॉरिटी भी है आपकी, राष्ट्र राष्ट्रीय आपदा प्रबंधन प्राधिकरण एक बनाया गया है जिसको हम एन डी एम ए कहते हैं। एक रिस्पांस फोर्स भी बनाई गई है एन डी आर एफ। एन डी आर एफ का भी काम रहता है तुरंत रिस्पॉन्स करना, तुरंत पहुंचना। भारत आपदा प्रभावित क्षेत्र है तो बाढ़ आपदा पे एन डी आर एफ का बहुत बड़ा योगदान रहता है हर बार। और ये नेशनल डिजास्टर मैनेजमेंट अथॉरिटी आपकी है, ये होम मिनिस्ट्री के अंतर्गत काम करती है आपकी। इसके अलावा देखिए और क्या क्या है आपका, भारतीय मौसम विज्ञान है। आप सभी का जो है जरूर निश्चित तौर पे टी वी में खबरों में जो है पता चलता रहता है आपको कि अब मौसम कैसा रहने वाला है। इसके लिए पूरा का पूरा काम जो है I am D करता है, ठीक है। I am D भारतीय मौसम विज्ञान संस्थान ये पूर्वानुमान देता है, बाढ़ से निपटने के लिए क्या क्या तैयारी करना है, भारी वर्षा से कैसे बचना है, भूस्खलन से कैसे बचना है, इन सभी को लेकर के ये काम करता है। इसके अलावा एक बोर्ड बना हुआ है आपका, ये है आपका केंद्रीय जल बोर्ड। हाँ, भारतीय मौसम विज्ञान ये विज्ञान विभाग है। ये आपका एक बना हुआ है सेंट्रल वाटर कमीशन, केंद्रीय जल आयोग बना हुआ है, ठीक है। इसका काम होता है कि जितनी भी नदियां हैं और उन जितने भी जलाशय हैं, जितनी झीलें बनी हुई हैं, कृत्रिम झीलें, उनके जल स्तर की निगरानी करे, उनको लेकर बताए कि क्या स्थिति हो सकती है, ठीक है। और इसके बाद इसरो के संपर्क से एक आपका नेशनल रिमोट सेंसिंग सेंटर बना हुआ है, जिसका भी काम क्या है <coughs> कि कभी बाढ़ आती है, कोई भी आपदा आती है, उसका मानचित्रण करना, रिमोट सेंसिंग जो सैटेलाइट्स के माध्यम से उनकी जो है जानकारी प्रदान करना, उपग्रहों के माध्यम से जानकारी प्रदान करने, सारे काम आपके रहते हैं, ठीक है। अब देखिए ये तो बातें हो गई आपकी कि भाई क्या क्या संस्थाएं हैं, क्या क्या चीज़ें हैं, लेकिन मुद्दा यह है कि जब कभी आपदा आती है तो ज़मीनी हकीकत जो है सबसे ज़्यादा काम करती है कि ज़मीनी स्तर पे आपको क्या काम करना है। तो सबसे पहली चीज़, आपदा के पहले ही आपको प्रयास करना है कि आपदा आने से पहले ही जो है सुरक्षा से जुड़ी हुई चीज़ों पे काम किया जा सके।
ठीक है, इसके लिए एक तो जो आपका वैज्ञानिक तकनीकी और क्षमता का विकास करना है कि जोखिम पहले आकलन कर लिया जाए, जोखिम आने वाला है। ठीक है, बाढ़ और भूस्खलन संभावित क्षेत्रों की पहले ही मैपिंग कर ली जाएगा और वहां से जो खतरे हैं उनको हटा दिया जाए। भाई नदी तो अपना आकार बड़ा लेगी कभी ना कभी, तो नदी के क्षेत्र में प्रवेश करना, इसके लिए सब कुछ जो है ऐसा कि यहाँ पे गैर संरचनात्मक मॉडल डेवलप होगा। ठीक है, तो ये आपको ध्यान रखना पड़ेगा। आपातकालीन बहुत सारे कंट्रोल रूम बनाने पड़ेंगे। आपदा से पहले के लिए पहला है बचाव काम, फिर जब आपदा आ जाती है तो राहत और पुनर्वास का काम आता है। ठीक है, दोनों दोनों ध्यान रखिएगा। पहले आपदा से पहले जितना बचा सकते हैं बचा लें, उसके लिए हमें वो मॉडल डेवलप करने पड़ेगा। और दूसरा ड्रेनेज सिस्टम, जो ड्रेनेज सिस्टम है वो बहुत ही बुरा है। दिल्ली में जो है जल निकास प्रणाली की बहुत बुरी हालत है, तो ऐसे में ड्रेनेज सिस्टम पे काम करना पड़ेगा। सिर्फ दिल्ली भर की बात नहीं कर रहा मैं, हर जगह की बात कर रहा हूँ। एक ऐसा ड्रेनेज सिस्टम हो जो जिससे जल निकास प्रणाली व्यवस्थित रह सके। ठीक है, तो आपदा में क्या क्या कर सकते हैं। जब आपदा आ चुकी है, आपदा आने से पहले पहले कोशिश करिए ज्यादा से ज्यादा चीजें बच जाएं। ठीक है, उसके लिए वैज्ञानिक तरीके बहुत सारे हैं, खतरे को समझना, जोखिम का आकलन करना, बाढ़ और भूस्खलन प्रभावित क्षेत्रों में लोगों को वहां से हटाकर रखना, वहां पे किसी प्रकार की संरचनात्मक विकास और उसको लेकर के वहां मतलब इंफ्रास्ट्रक्चर विकास को लेकर कोई भी जो है योजनाएं नहीं चलाना। ठीक है, और जब आपदा आ जाए तो आपदा आने के लिए बहुत सारी चीजें हैं, कंट्रोल रूम बनाना, कंट्रोल रूम बनाने के साथ साथ त्वरित प्रक्रिया दल, राहत सामग्री सुनिश्चित कराना, पुनर्वास कराना, बचाव कराना लोगों को, हर तरीके की चीजें हैं। ठीक है, और सरकार को देखो अब चाहिए क्या, सरकार को चाहिए कि इस तरीके की एक योजना बनाए ताकि जहां पर भी बाढ़ से जुड़ी हुई आपदा है, खासकर मेट्रोपॉलिटन शहर, और साथ में देखो जो मतलब गांवों में भी बाढ़ें आती है, नदियां होती हैं, गांव के गांव बह जाते हैं, है ना। बिहार में तो नदियों की यह हालत है कि आज आप इस गांव में सो रहे हैं, पता चला कल के दिन नदी का प्रवेश हो गया और पूरा का पूरा गांव खत्म हो जाता है। ठीक है, तो वहां पे उन सब जगहों पे चेतावनी देकर के लोगों को माइग्रेट करा लिया जाए, है ना। वो बार बार की समस्या जो बनती है उस समस्या को जो है समाधान करना पड़ेगा, उसको लेकर प्लानिंग और योजना बनाना पड़ेगा। और लोगों को भी इस बात को समझना पड़ेगा कि यदि पूरे जीवन का जितनी कमाई है सब एक साथ बह जाएगी, उससे अच्छा है कि इससे पहले ही सुधार कर लिया जाए, है ना। और एक चीज और समझना होगा, लोगों को ट्रेंड करना पड़ेगा कि कभी बाढ़ आपदा आती है तो किस तरीके से आपको रिस्पॉन्स करना है, आवश्यक क्या क्या चीजें आपके पास होनी चाहिए, है ना। तो इन सभी को लेकर के, क्योंकि जल टाइम नहीं देगा, वो आपको बस खत्म कर देगा, जितनी जल्दी होगा सब कुछ बहा ले जाएगा। ठीक है, धन और संसाधनों का आवंटन, सामुदायिक जिम्मेदारी, जागरूकता सबसे बड़ा जो है उपाय आपका हो सकता है। तो दिल्ली की हालत इस समय पेचीदा है, दिल्ली के लोग परेशान हैं और ऐसे में अब सरकारों को चाहिए कि इस समस्या का एक संपूर्ण समाधान लेकर के चले।
ठीक है, बाढ़ आपदा को लेकर के पूरी तरीके से स्थिति को सामान्य करे। और ये पूरी की पूरी जो स्थिति जो दिल्ली में बनी है, हथनी कुंड बैराज से पानी छोड़ा गया, उसके बाद जो है स्थिति आपकी खराब हुई है। ठीक है, तो बाढ़ आपदा हर साल आती है और डिजास्टर मैनेजमेंट वाले टॉपिक में ये वाले विषय वस्तु को आपको समझना है, करना है, बताना है। तो ये आप सभी को जो है दिल्ली में जुड़ी हुई बाढ़ आपदा से जुड़ी हुई जानकारी थी। इससे जुड़ी हुई आगे कोई भी अपडेट होती है वो मैं आपको बताऊंगा कि क्या अपडेट है। अभी हालत ये है जो आप पीछे दृश्य देख रहे हैं, ठीक है, और मैंने आपको कुछ उपाय भी बताए, रीजन्स भी बताए, कारण भी बताए, आपको नुकसान भी बताया, हर चीज़ बताया। ठीक है, अब आगे कोई भी अपडेट होती है वो भी मैं आपको बताऊंगा। बाकी क्लास में मैंने बाढ़ आपदा को लेकर कई सारी लेक्चर और सेशन लिए हैं। डिजास्टर मैनेजमेंट की क्लास जो बच्चे ले रहे हैं उसमें आपको सारी चीज़ें मिल जाएंगी। ठीक है, चलिए बहुत बहुत शुक्रिया, धन्यवाद, मिलते हैं नेक्स्ट सेशन में।